अमी जी सबसे पहला आपसे कैसर की उपर बात करना चाहूंगा देखने कैसर सीड के नमबर वैदा 4.62 पर कादवा करता हूं नजर आ रहा है 6.600 का ही लगा चुका है लगबग 1.5 फिस्दी की तेजी है आपने लास्ट टाइम कैसर का टागेट दिया था कि 6.600 के लेवल देखने को मिल सकते हैं आज आपके वो टागेट अचीव होते में नजर आगी है अब आपको इससे आगे क्या लगता है कैसर में कैसर रुजहान रहेगा जी बिलकुल जो इनिशिल टागेट से जो हमने पिसले अफ़े डिसकस किये थे वो हाचल हो चुके है और ओर ओर व्यू के सबसे मुझे लगता है कि जब तक 6,000 के लेवल होल कर रहा है पोजिशनल बेसिस पे तब तक कि ये जो तेजी है एक्स्टेंड हो सकती है अबसाइड में निक्स जो बड़ा लगल होगा वो 6,900 का होगा उसके बाद पॉसिबल है कि हम 7,100 तक के सब भी देख पाएंगे आज भी अगर हम देखें तो वोल्यून के साथ बाइंग आई है तो ओर आल जो ट्रेंड है वो मुझे लगता है पीजी का ही है और रुप उपर की तरफ ही दिखता है कोई भी रीजनेवल डिप आती है याने 6,300 से 6,250 के करीब आता है तो जो नवेशक है वो दुबारा एंटर कर सकते है 6,900 के में स्वेश हाइड के टार्जिट के लिए जी तो याने कि यहां से कैसा सीर का जो वाइदा बजार है तेजी की हो रहे अगर 6,600-6,800 की क्लोजिंग आती है तो 6,900 के भी पार जाता हो नजर आ सकता है और आसी वेले की 7,100 के भी टागेट्स हिट करता हो नजर आ है तो निचले स्थर पर खरीदारी की सला लएगी 6,600-6,800 के जब लैवल्स आए नीचे पे तो वहाँ से जो निवेश है के फिर से निवेश कर सकते हैं कैसा सीर में तेजी की रुजानकी हो रहे